हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि CITS की तरफ से बहुत बड़ी अपडेट निकल के आई है और ये खुशखबरी होने वाली है उन कैंडिडेट्स के लिए जो कैंडिडेट्स यहाँ पर एक्सपीरियंस के तहत यहाँ पर CITS के अंदर फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाए थे या किन्हीं के पास यहाँ पर एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं था। तो खुशखबरी क्या होने वाली है फ्रेंड्स, उसके लिए आप बने रहिए इस वीडियो के अंदर एंड तक। मैं एक एक चीज़ बताऊंगा क्या अपडेट आई है और किस तरह की ये खुशखबरी होने वाली है उन स्टूडेंट्स के लिए जो कि यहाँ पर एक्सपीरियंस के चलते जो फॉर्म अप्लाई नहीं कर पा रहे थे। तो hello friends, electrician Guruji channel में आपका स्वागत है। जैसे कि फ्रेंड्स, हम हमारे चैनल पर एक ही CITS से रिलेटेड अब अपडेट देते जा रहे हैं। जो भी अपडेट CITS की तरफ से आ रहा है उसको हम जल्दी से जल्दी आप तक पहुंचा रहे हैं। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि इसी तरह के जो नए अपडेट है वो आपको जल्दी से जल्दी हमारे चैनल के माध्यम से प्राप्त हो जाए। अब देख लेते हैं हम जो अपडेट आया है वो CITS की तरफ से क्या है। तो जैसा कि आप देख रहे हो मेरे पीछे जो यहाँ पे साइट चल रही है वो CITS की जो ऑफिशियल साइट है। तो यहाँ पर हम इसको ऊपर कर लेते हैं। पहला अपडेट तो आपके पास ये होने वाला है कि जो CITS की डेट 5 जुलाई थी उसको बढ़ाकर 13 जुलाई करे थे और अब 13 जुलाई से हटाकर उसको यहाँ पर आप देख सकते हैं 21 जुलाई आपके यहाँ पे ये वो कर दी गई है। तो पहला अपडेट तो आपका ये हो गया। दूसरा अपडेट आपका क्या होने वाला है, वो होने वाला है एक्सपीरियंस से रिलेटेड। तो फ्रेंड्स, जो दूसरी अपडेट होने वाली है वो बहुत ही अच्छी होने वाली है उन कैंडिडेट्स के लिए जो यहाँ पर एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट के कारण CITS का फॉर्म अप्लाई नहीं कर पा रहे थे या उनके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं था। तो उसका जो अपडेट है वो यहाँ पर आप देख सकते हो, नीचे लाइन से यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है और ये जो लाइन है वो खोल रही है, please note that experience criteria has been the relaxed for the CITS admission. यानी कि यहाँ पर आपके लिए जो CITS के अंदर एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट था उसको यहाँ पर यहाँ पे रिलैक्स यानी कि यहाँ पर हटा दिया गया है। अब किन कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है वो हटाया गया है और किन कैंडिडेट्स को यहाँ पर सर्टिफिकेट है वो अप्लाई करना है, उसके लिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो आप नीचे देख सकते हैं CITS 2024 relaxation of the experience for the NTC और एनएससी। तो हम सबसे पहले इसको ओपन कर लेंगे। यहाँ पर ये जो इसकी पीडीएफ है वो ओपन हो जाएगी और पीडीएफ के अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पर दे दिया गया है सिर्फ यहाँ पर आईटीआई कैंडिडेट्स के लिए जो है, आईटीआई कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर जो एक्सपीरियंस है वो हटाया गया है। जैसे कि जिन कैंडिडेट्स को, जिन कैंडिडेट्स के पास 2 साल की आईटीआई थी एनटीसी या एनएससी से, तो उनको पहले 1 साल का एक्सपीरियंस अपलोड करने के लिए बोला जा रहा था। पर यहाँ पर अब देख सकते हैं जो न्यू अपडेट आया उसके अंदर नो एक्सपीरियंस रिक्वायरमेंट, यानी कि कोई एक्सपीरियंस की यहाँ पे रिक्वायर्ड नहीं है। और जिन कैंडिडेट्स ने यहाँ पर 1 साल की आईटीआई कर रखी थी किसी भी ट्रेड से, तो उनके लिए यहाँ पे 2 साल का एक्सपीरियंस अपलोड करने के लिए पहले बोला जा रहा था और अब उसका अपडेट निकल के आया कि यहाँ पे नो एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड, यानी कि अब कोई भी एक्सपीरियंस यहाँ पे अपलोड नहीं करना है। जैसे कि हमारा जो मेन मुद्दा था यहाँ पे वीडियो बनाने का वो यह था कि ओनली जो ये नोटिफिकेशन आया, ये जो अपडेट आया है, खुशखबरी आई है, वो सिर्फ आईटीआई कैंडिडेट्स के लिए आई है। उनके लिए यहाँ पर यहाँ जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है उसको रिलैक्स कर दिया गया है, यानी कि कोई एक्सपीरियंस आपको यहाँ पे अपलोड करने की जरूरत नहीं है। और यहाँ पर जो डिप्लोमा और बीटेक वाले हैं उनके लिए यहाँ पर कोई अपडेट नहीं आई है। अगर जैसे ही कोई अपडेट आती है तो उसकी भी वीडियो मैं जल्दी से जल्दी बनाकर आपके लिए प्रोवाइड करा दूंगा। तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे तो, और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जल्दी से जल्दी आपको अपडेट है वो हमारे चैनल के माध्यम से मिल जाए। Thank you friends.